बिसमिल्ला रख्मान रहीम, अस्सालाम आलेकुम एवरीवन, दियर स्टुरेंट्स, दिस यूर काउंटाउन क्लास, और आएम हेर तो गिव यू टास्क आउफ काउंटाउन फॉर ग्रेड फाइब, तो ओपन यूर काउंटाउन बोक्स, पेज नूमबर ट्विंटी नाइइ वेस्ट्रेंट्स, लास्ट वीडियो में हम पेज नूमबर ट्विंटी एड कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हमने एकसरसाइस टू एक, कुस्ट नूमबर टू थ्री बुक पर नोट डाउन किया था, आज हम स्टार्ट करेंगे पेज नूमबर ट्विंटी नाइन विद क के सिलूशन जो हैं, बोल करने हैं, सो ओपन योर नूइट नोट बुक साल सो, सबसे पहले आप लोगों ने जो है अपना पेज प्रिपेर करना है, विद प्रॉपर मार्जर लाइन, उसके बाद आपने यूनेट नंबर टू की हैडिंग देनी है, उसके बाद नेक्स्ट प नंबर इन दी गॡूप ऑफ क॓न फेक्टर लगों नापसदी नॉट नोचल सो, सट से बाद नेक्स्ट जब आप इस चैप्टर को री ओपन करें, या इसकी प्रैक्टिस करें, तो आपको एक क्लिव मिल जाए कि यह चैप्टर किस बारे में है उसके बाद नेक्स्ट और उसी तरह सबसे पहले margin lines draw करनी है after then mention your date day then write down exercise 2a उसके बाद exercise 2a की heading देने के बाद page number 28 and page number 29 mention करना है after then question number 123 on book page number 28 कि ये काम आप लोगों ने अपनी books पर किया है किस page पर 28 पर तो ये चीज़े आपने लाजमी mention करनी है उसके बाद next आप लोगों ने heading देनी है question number 4 question number 4 की heading देने के बाद आप आना है countdown book page number 29 पर और यहाँ आप देख सकते है question number 4 है आपका which of the following numbers are divisible by 4 option A 1,996 option B 2,000 option C 23,606 यहाँ आपको जो statement है उसके accordingly ये पूछा गया है कि ये जो आपके तीन options है आपने ये बताना है कि कौन-कौन से numbers जो है वो divisible by 4 है so इस तरहां से आपने question जो है जहाँ आपने question number 4 की heading दी है उसके नीचे आपने question number 4 जो है वो note कर लेना है उसके बाद आप लोगों ने इस तरहां से table draw करना है टेबल में आपने क्या-क्या चीजे mention करनी है एक side पर आपने numbers वो तमाम options जो है वो लिखनी है और numbers की heading देकर उसके नीचे आपने वो numbers लिखने है और next जो आपका है table इस पर आपने लिखना है divisible by 4 तो अब हम इसकी divisibility check करेंगे divisibility rule for number 4 हमने क्या पढ़ा था कि अगर number के last two numbers जो है वो divisible by 4 होंगे तो it means कि original number जो है वो divisible by 4 होगा secondly हमने ये भी कहा था कि अगर number के last two digits जो है वो zero होंगे तो भी हम original number को हम कहेंगे कि original number है वो divisible by 4 है तो अब ये दो आपने चीजे apply करनी है इस question में तो जो first number है आपका वो है उसमें आप देखें तो last two digits है वो है 96 तो 96 को हम divide करके देखते हैं यहां देखें तो मैंने division की हुई है तो 96 को हमने जब 4 के साथ divide किया तो 4 two's are 8 minus करेंगे 9 में से 8 minus किया 1 6 को आप नीचे लिख लेंगे तो यह बन जगा 16 अब 16 जो है वो 4 की टेबल में कब आता है 4 fours are 16 तो आप देख सकते हैं यह completely divide है completely dividable है तो it means that the original number is also divisible by 4 उसके बाद next है 2000 2000 के last में देखें तो यहां पर 2 zeros हैं तो it means कि this number is also divisible by 4 जो third number है उसके last में गर आप देखें तो यहां पर है 06 06 को हम कैसे पढ़ेंगे 6 ठीक है ना क्योंकि डिजिट से पहले अगर कोई 0 लगा दिया जाया तो इसकी कोई value नहीं होती ठीक है ना तो आपने यहां पर इसको 6 consider करके 4 के साथ divide करना है तो 4 के साथ जब divide करेंगे तो यह आपको remainder दे रहा है 2 तो इट means that this number is not divisible by 4 तो आपने क्या करना है इस table को आपने complete करना है जो number divisible by 4 है उसके आगे आपने tick mark कर देना है और जो divisible by 4 नहीं है उसके आगे आपने cross mark कर देना है इस तरहां से आपने अपना question number 4 जो है neat notebook पे neat and clean जो है note down करना है इंशाला ताला next question हम next video में complete करेंगे till then take care, stay blessed, Allah Hafiz